Channel पर अगर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ साथ नोटिफिकेशन बेल आइकन को ऑल पे सेट कर लेना, क्योंकि यूनिक वीडियोस की लिस्ट पड़ी है। और हाँ, इस वीडियो को लाइक जरूर करना, शेयर करना और आपके अगर कुछ सवाल हो तो कमेंट बॉक्स में जरूर पूछ लेना।
दोस्तों हमें ना काफ़ी खुशी होती है जब हमें जो है कोई चीज़ की डिमांड करता है कोई, मतलब किसी सवाल की डिमांड करता है और वो सवाल का जवाब हमारे पास नहीं होता है, मतलब नहीं होता है तब खुशी नहीं होती, मतलब उस नहीं हुए सवाल का जवाब हम ढूंढते हैं, यानी कि जो सवाल हमें पूछा जाता है उस सवाल का जवाब हमारे पास नहीं होता है, लेकिन हम उस सवाल का जवाब जब ढूंढ लेते हैं ना तब हमें जो है बहुत ज़्यादा खुशी होती है कि हाँ ये चीज़ हमें नहीं पता चली, ये हमारे पास भी नहीं था, ये नॉलेज हमारे पास भी नहीं था। तो ये चीज़ की खुशी ना हमें मतलब बहुत ज़्यादा होती है, काफ़ी अच्छा लगता है हमें कि हाँ हमें भी कुछ नया जानने के लिए, सीखने के लिए मिला, और वही सारी चीज़ें हम आप लोगों को भी बताते रहते हैं, तो मतलब काफ़ी ज़्यादा खुशी होती है। एक चीज़ की डिमांड हमें ना काफ़ी टाइम से हो रही थी कि home screen पर काफ़ी सारे एक्स्ट्रा पेजेस बन जाते हैं, कभी पंद्रह बन जाते हैं, कभी बीस बन जाते हैं, किसी किसी पास दस पाँच एक्स्ट्रा पेजेस बन जाते हैं जो किसी काम के नहीं होते, तो हमें जो है स्क्रॉल करता रहना, करते रहना पड़ता है। तो आज ना हम आपको एक सिंगल क्लिक में पेजेस को कैसे रिमूव कर सकते हो आप, वो बताने वाले हैं। तो जो लोग जानते हैं ना स्किप कर सकते हैं वीडियो को, जो लोग नहीं जानते एंड तक वीडियो को जरूर देखो, है ना। आज हमने जो है पिंच करके पेज को डिलीट कैसे करना है ये बताया। जी हाँ दोस्तों, आप मतलब अपने, अ, home screen के जो पेजेस है उनको पिंच करके रिमूव कर सकते हो। पिंच करना यानी कि आप किसी को चिमटी लेते हो ना, <laughs> इस, इस तरह से आप अपने home screen के पेजेस को रिमूव कर सकते हो, है ना। मतलब अगर आपको अपने पेज जो है आपके परेशान कर रहे हो ना, तो आप उनको पिंच करके जो आप इनको रिमूव कर सकते हो ऐसे। तो, अ, किस तरह से कर पाओगे आज की इस वीडियो में हम ये जानने वाले हैं। जो लोग जानते हैं पहले से ही वीडियो को स्किप कर सकते हैं, जो लोग नहीं जानते वीडियो को एंड तक जरूर देखो। और हाँ, अगर हमारे चैनल पर नए हो ना तो सब्सक्राइब जरूर कर लेना। रोज सुबह ठीक नौ बजे आप लोगों के लिए वीडियो आ जाती है। सोलह सौ से भी ज़्यादा वीडियोस हम आप लोगों के लिए बना चुके हैं TalkBack स्क्रीन रीडर के साथ, स्पेशली blind लोगों के लिए वीडियो बनती है, तो उन वीडियोस को जाकर भी जरूर देखें और, और नई वीडियोज़ की नोटिफिकेशन के लिए नोटिफिकेशन को ऑल पे सेट जरूर करें। और हाँ, अगर हमारे समझाने का तरीका अच्छा लगता है तो, अ, कमेंट जरूर करिएगा और वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। तो हम लोग क्या करेंगे ना, अपने home screen पर अभी फिलहाल हमें अपनी home screen पर, और यहाँ पर हम क्या करेंगे कि अपने ही home screen पर हम लोग क्या करेंगे, पिंच करेंगे। अब पिंच कैसे करना है, आपका जो एक थंब है और एक फिंगर है, दोनों को स्क्रीन पर रखते समय दूर रखना है, लेकिन रखने के बाद आपको तुरंत उनको मिला लेना है। जैसे कि अब हम पिंच करते हैं, जैसे किसी को हम चुमटी काटते हैं ना, बिल्कुल इसी तरह से आपको उसको पिंच करना है, है ना, दोनों फिंगर्स को मिला देना है, तो वो ओवरव्यू मोड ओपन हो जाएगा। यानी कि अगर आपने माइक्रोसॉफ्ट लॉन्चर सेट करके रखा है, अब माइक्रोसॉफ्ट लॉन्चर की जहाँ तक बात निकली तो इसको बता दें कि सबसे अच्छा लॉन्चर है, एक्सेसिबल लॉन्चर है। अगर आपका फ़ोन सैमसंग से छोड़ के दूसरे फ़ोन से, तो बिल्कुल आपको माइक्रोसॉफ्ट लॉन्चर ट्राई करना चाहिए, काफ़ी अच्छा लॉन्चर है ये और इसी को यूज़ करना चाहिए। हमारे पास जितने फ़ोन है हम माइक्रोसॉफ्ट लॉन्चर ही यूज़ करते हैं, काफ़ी ज़्यादा एक्सेसिबल है। अभी माइक्रोसॉफ्ट लॉन्चर में हो या फिर कोई भी अदर आपके पास लॉन्चर हो, उसमें आपको अपनी home screen पर पिंच करना है। हम पिंच करेंगे, देखिए इस तरह से जैसे हमने अपनी स्क्रीन पर पिंच किया तो इसने बता दिया कि एंटर ओवरव्यू मोड।
Enter
ठीक है, अब यहाँ पर देखते हैं ऑप्शन मिलेंगे हमें।
Change wallpaper.
Change wallpaper, इस पर्टिकुलर हम चेंज वॉलपेपर कर सकते हैं।
Launcher settings.
Launcher setting, Apps, Set as new home home page, जो इसको जो है आप नो न्यू होम पेज बना सकते हो।
Apps. Set as new home page. Delete home page 3 of 4 button.
ठीक है, इस पेज को हम डिलीट कर सकते हैं। ठीक है, यहाँ पे जैसे हम क्लिक करेंगे देखिए
Remove this page. Remove this page. Remove this page.
Remove this page पूछ रहा है,
Cancel. Confirm.
Cancel और कंफर्म। ठीक है, तो फिलहाल हमें रिमूव नहीं करना है क्योंकि हमारे काम के ही पेजेस सारे हमने अपने इंपॉर्टेंट काम के लिए रखे हुए हैं, तो हमें रिमूव नहीं करना। आप इस तरह से रिमूव कर सकते हो। तो ये काफ़ी ज़्यादा आसान है। और यहाँ पर जैसे आपका पेज रिमूव हो गया उसके बाद बैक कर देंगे हम।
All apps view closed. Exit overview mode.
ठीक है, एग्जिट ओवरव्यू मोड। अब हमारे पास ये माइक्रोसॉफ्ट लॉन्चर इसके लिए ओवरव्यू मोड बोल रहा है। अगर आपके पास डिफॉल्ट लॉन्चर है तो ये बोलेगा एडिट मोड, है ना, हर फोन में अलग अलग बोलेगा, लेकिन ऑप्शन इसी तरह से खुलेंगे। आपको सिर्फ अपनी home screen पर पिंच करना है। home screen पर नहीं, मतलब जिस पेज को आपको रिमूव करना है उस पर्टिकुलर पेज पे जाना है, पिंच करना है, डिलीट करना है, पिंच करना है, डिलीट करना है। सिंपल है, है ना। और यही तरीका आपको सैमसंग फ़ोन में भी काम करेगा। अभी ये फिलहाल हमने जो है ये रेडमी के फिफ्टी आई में ट्राई किया, अब हम सैमसंग में भी आपको दिखा देते हैं। देखिए,
Home. One UI home.
ठीक है, थोड़ी सी स्पीड ज़्यादा है, कम कर लेते हैं।
Accessibility volume. Scroll. Speech rate. Default. Speech. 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 Speech rate 90%.
ये सैमसंग का फ़ोन है। अब इस पर भी हम बिल्कुल सेम चीज़ करेंगे।
Home screen edit mode.
देखिए home screen edit mode बोला, अब यहाँ पे देखिए
Page 4 of 4. Page 4 of add page.
Add page,
Google this add page page 4 page 3 of not selected. Default page.
ठीक है, तो यहाँ पर ये आप पेज ऐड कर सकते हो। वे फिलहाल जो है मेरे सारे पेज इसको,
Page page 3 of 4 page 4 add page. Wallpaper.
ठीक है, पेज हटा सकते हो। ठीक है, थीम्स है, विजिट्स है, सेटिंग्स है, सारे सारे ऑप्शंस आपको यहाँ पर मिल जाते हैं।
430 not selected. Default page page 3 of
यहीं पर जो है आपको रिमूव का भी ऑप्शन मतलब मिल जाता है। अभी फिलहाल हम डिफॉल्ट पेज पर अ, इसको सिलेक्ट कर लेते हैं।
4 of 4. Page 4 of GPT.
four four हमने सिलेक्ट किया। अब यहाँ पे देखते हैं,
Page 1 of 4. Page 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 4 of 4 Phone.
select किया हमने।
Contact. Set.
अब हम यहाँ पर overview mode open, Edit mode open करेंगे।
Selfie. Pause. Stop. Chat GPT. Home screen edit mode. Page 4 of 4. Page 4 of add page. Themes. Boot add page. Page 4 of 4. Page 4 of page 3 of 3. Not selected. Default page. Page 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 add page.
ठीक है, ये हमारे डिफॉल्ट पेज है, यहाँ पर हम पेज ऐड कर सकते हैं।
Discover.
ठीक है, और रिमूव भी कर सकते हैं।
4 not page 2 page 3 page 4 of 4 selected. Add page. Page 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 2 of 4 page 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 Google add page. Page 4 of 4. Remove button.
ठीक है, रिमूव बटन मिल रहा है आपको यहाँ पर, आप इसको रिमूव कर सकते हो।
Page 4 of 4. Page 4 of 4. Remove.
जैसे आप इस पर क्लिक करोगे तो ये रिमूव हो जाएगा। यहाँ पर दो तरह दो जगह पर आपको, हम तो इसलिए कंफ्यूज हो गए थे, दो जगह पर पेजेस दिखा रहा है, एक जगह पर रिमूव बटन दिखा रहा है और एक जगह पर जो है आ, मतलब पेज का नाम बता रहे। देखिए यहाँ पर कुछ नहीं बोल रहा है, आगे एक बार स्वाइप करेंगे।
Page 4 of 4. Page 4 of 4.
Remove button.
ठीक है, रिमूव बटन, जैसे आप रिमूव करोगे तो ये रिमूव हो जाएगा। तो ये, ये जो है सिंपल तरीका है, इस तरह से जो है आप जो है पेजेस को रिमूव कर सकते हो।
Page 4 Chat GPT.
काफ़ी आसानी से जो है ये रिमूव हो जाते हैं पेजेस, है ना।
Talkback setting. Talkback settings.
ये हमने सैमसंग के फ़ोन में दिखाया, बाकी अदर फ़ोन्स में तो जो है सिंपल, जैसे हमने कहा माइक्रोसॉफ्ट लॉन्चर अगर आप यूज़ करते हो तो माइक्रोसॉफ्ट लॉन्चर यूज़ करते समय आप सिंपल ओवरव्यू मोड ओपन कर सकते हो, जैसे कि हमने बताया।
Press firmly on the sensor.
ये देखिए Microsoft launcher पिंच किया, जैसे हमने पिंच किया तुरंत ये यहाँ पर आ जाता है।
Microsoft Launcher. Device unlocked. Enter overview mode. Home screen 2 of 4. Be my eyes.
तो इस तरह से आप जो है ओवरव्यू मोड में जाके पेजेस को रिमूव कर सकते हो, डिलीट कर सकते हो। सैमसंग में भी बता दिया हमने आपको, अदर फोन्स में भी बता दिया। तो पेज रिमूव करो और मतलब अपने फ़ोन को पिंच करके जितने पेजेस आप रिमूव करना चाहते हो रिमूव कर सकते हो। तो उम्मीद करते हैं आप लोगों को हमारे समझाने का तरीका समझ में आएगा। हाँ, पिंच कैसे करना है ये एक और बार बता देते हैं आपको। स्क्रीन पर दो फिंगर्स आपको रखनी है, थंब और थंब के बगल वाली फिंगर आपको दूर दूर रखनी है और रखने के बाद आपको दोनों फिंगर को मिला देना है, है ना। तो आपका जो ओवरव्यू मोड है या एडिट मोड है वो ओपन हो जाएगा और आप अपने पेजेस को रिमूव कर सकते हो। तो ज़रूर ये जानकारी सब तक पहुंचे, इसीलिए वीडियो को शेयर करना जरूरी है। तो शेयर जरूर करें, चैनल पर नए सब्सक्राइब करें, नोटिफिकेशन कॉल पे सेट करें। मैं था जीतू राज, मैं मिलूंगा किसी और इंटरेस्टिंग से वीडियो में। तब तक आप लोग हमारे ग्रुप में जुड़ सकते हो अबाउट पेज में जाकर, और वहाँ पर आपको व्हाट्सअप टेलीग्राम ग्रुप्स मिल जाएंगे। tech assistant blind dot com पर जाएंगे, वहाँ पर भी आपको ग्रुप्स मिल जाएंगे। काफ़ी सारे टूल्स भी वहाँ पर आपके लिए अवेलेबल है, तो जाइए जुड़ जाइए। जय हिंद।